हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स जो कि आपके बहुत ही काम आने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को स्किप ना करते हुए प्लीज़ फुल वॉच करें। सबसे पहला मेरा टिप है इस टाइप की हरी मिर्च को लेकर। हरी मिर्च के ऊपर के डंठल के तोड़ दो ना तो हरी मिर्च बिल्कुल फ्रेश और ताज़े बनी रहती हैं ज़्यादा दिनों तक के लिए। लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है, अगर आप इस तरह से ही फ्रेश रखना चाहती हैं तो सबसे आसान तरीका है आपको मिट्टी का एक बर्तन ले लेना है, उसमें पानी भर के इस तरह से हरी मिर्च को डुबो के रख दें और इसको फ्रिज में रख दें या बाहर रख दें। ऐसा करने से क्या है ना, आपकी हरी मिर्च बिल्कुल फ्रेश बनी रहेंगी, ये सूखेंगी नहीं ज़्यादा दिनों तक। ये बहुत ही आसान और बहुत ही यूज़फुल टिप है, आप एक बार ज़रूर अपनाइए और आप खुद देखेंगे कि कितनी फ्रेश रहती हैं ज़्यादा दिनों के लिए इस टाइप से हरी मिर्च। इसी तरह बढ़ते हैं अब अगले टिप की ओर। अगला मेरा टिप है चूड़ियों को लेकर। चूड़ियों से कैसे आप ऑर्गेनाइज कर सकती हैं अपनी साड़ी या सूट को। इस टाइप से आपके पास कोई भी बैंगल रखी है जो कि पुरानी है, जिनका किसी भी तरह से यूज़ नहीं है, तो उनका आप रीयूज़ बहुत ही अच्छी तरह से कर सकती हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, एक हैंगर लेना है, हैंगर के अंदर इस तरह से चूड़ी को लगा देना है। उसके बाद में दूसरा जब हैंगर लेंगे ना तो उसके अंदर भी एक बैंगल को इस तरह से डाल देंगे। उसके बाद पहले वाले हैंगर को इसके अंदर ऐसे अटैच करेंगे। ऐसे करने से कितनी आसानी से देखिए बैंगल की मदद से कितने सारे सूट हमारे एक साथ ऑर्गेनाइज हो जाएंगे इस तरह से। और इस तरह से अगर आप सूट या साड़ी कुछ भी अगर आप ऑर्गेनाइज करके रखना चाहें तो बहुत ही आसान तरीका है इस टाइप से ऑर्गेनाइज करने का, और बहुत ही जल्दी इस टाइप से आप लगा के इसको रख सकती हैं। ये देखिए मैं वार्डरोब में दिखा रही हूँ कितनी अच्छी तरह से एक साथ मैंने तीन सूट एक ही लाइन में मैंने रखे हैं। ऐसे आपकी जगह भी कम खर्च वो होगा और स्पेस भी आपको बहुत सारा मिल जाएगा सामान रखने के लिए, कपड़े रखने के लिए। इसी तरह बढ़ते हैं फ्रेंड्स अगले टिप की ओर। इस टाइप से जब भी हम अदरक है या लहसुन इस टाइप से इसमें कूटते हैं ना, तो कभी-कभी क्या होता है मसाला हम ज़्यादा कूट लेते हैं और इससे क्या होता है हमें यूज़ तो होता है थोड़ा सा, लेकिन उसको अब करें क्या जो बच गया है, क्योंकि इसके ऊपर कोई ढक्कन भी नहीं दिया होता है जिसको हम ढक के रख लें। और रात में अगर इसको ऐसे खुला छोड़ना सेफ भी नहीं रहता क्योंकि ये खाने पीने वाली चीज़ है जिसमें आ, जैसे मक्खी मच्छर भी ना बैठें। इसके लिए आपको करना क्या है, इस टाइप से पुराना कोई भी सॉक्स ले लेना है और इस तरह से इसको कवर कर देना है। ऐसे कवर करके आप रखोगे ना, क्योंकि सॉक्स में देखिए हल्की हल्की छेन टाइप के होते हैं, तो इससे जो है हवा भी पास होती रहेगी, इससे जो है अंदर का सामान जो है सड़ेगा भी नहीं और बिल्कुल सेफ रहेगा और इससे मक्खी मच्छर और कॉकरोच इन सब से भी बचेगा ये सामान। इसके बाद दोबारा आपको जब यूज करना है तो आराम से इसमें से सॉक्स आप निकाल दें और जो भी आपने रखा है, अदरक है या इसके अंदर लहसुन लहसुन का पेस्ट बना के रखा है, उसको आप दोबारा से यूज़ कर सकती हैं कुछ इस तरह से।
इस तरह पुराने सॉक्स का रीयूज़ भी हो गया और हमारा सामान भी बच गया कीड़े मकोड़े कॉकरोच से, एक पंथ दो काज हो गया। फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप की ओर। नेक्स्ट टिप है मेरा नूरानी तेल को लेकर। जो भी इसको यूज़ करते हैं उनको तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि ये कितना फ़ायदेमंद तेल है, लेकिन जिनको नहीं पता है उनके साथ मैं आज इनके फ़ायदे शेयर करने जा रही हूँ।
अगर आपके बाल झड़ रहे हों, आपके हाथ पैरों में दर्द बनी रहती है, आपके और आपके हाथ शरीर में कहीं भी सूजन है या कोई भी पुरानी चोट जो ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही है, उन सबको ठीक करने का बहुत ही आसान तरीका है ये तेल। ये तेल ले आएँ और ये सारी परेशानी से आप मुक्ति पा जाएंगी। जो भी इस तेल को यूज़ कर रहा है उसको तो इस तेल के फ़ायदे पता ही हैं, इसीलिए जिनको नहीं पता है उनको मैं बता रही हूँ इसका यूज़ कैसे करना है। इस तरह से आपको इस टाइप से लिक्विड फॉर्म में ये रेड कलर का मिलेगा और इसको जो है हल्का सा गुनगुना कर लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा एक कटोरी में गुनगुना कर लेना है। और गुनगुना ही तेल आपको रात को सोने से पहले अपने बालों में मसाज कर लेना है उसी से। अगर मसाज करने के बाद में रात भर आप सो जाएं और सुबह जो है इसको ठंडे पानी से अपने बाल धुल लें। आप खुद ही देखेंगे हफ्ते भर में आपके बाल झड़ने बंद हो जाएंगे। और इसके अलावा अगर आपके कहीं भी दर्द है या सूजन है तो वहाँ भी हल्के गुनगुने तेल से मालिश कर लें। इसी तरह बढ़ते हैं अगले टिप की ओर। इस टाइप से जूड़ा पिन जो होता है आपके पास भी होगा, ये ये जूड़ा पिन जो है इसका यूज़ हम करेंगे फ्लावर बनाने के लिए, वो भी इंस्टेंट बनाने के लिए। जैसे आपको जूड़े में फ्लावर लगाना है और अगर आपके पास नहीं है कोई भी आर्टिफिशियल फ्लावर, तो इसको बनाने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप कोई भी मोती ले लें या बीड्स ले लें, इस तरीके से इसके अंदर एक डाल लें। ऐसे लगाने के बाद में उसके बाद करना क्या है, आपको इस तरह से अच्छी तरह से इसके बीच में सेंटर में इसको ले आना है, कुछ इस तरह से एक मोती को। वाइट कलर की मोती हो तो बहुत ही अच्छा, लेकिन आपके ड्रेस के साथ मैचिंग की मोती हो तो वो भी आप इसके अंदर लगा सकती हैं कुछ इस तरह से। और उसके बाद में इस तरह से गुलाब की अगर आपके पास पंखुड़ी है तो इस तरह से पंखुड़ी ले लें। और उसके बाद में इस तरह से इनको जितनी भी आपके पास पंखुड़ी है ना उन सबको एक तरह से इस तरह से मिलाते हुए, जितनी पत्तियां हैं उनको एक के ऊपर एक ऐसे मिलाते हुए जाना है। और अगर आपको पार्टी फंक्शन में जाना है और आपके पास जूड़े में लगाने के लिए फ्लावर नहीं है, अगर लगाना आप पसंद करती हैं तो ये बहुत ही आसान सा और बहुत ही खूबसूरत तरीका है बनाने का कि आप तुरंत इसको बना के रेडी कर सकती हैं और अपने बालों में लगा सकती हैं कुछ इस तरह से। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये फिक्स हो जाता है। और अगर आपके पास है स्प्रे है ना, जो कलर स्प्रे होता है, उससे जो है आप अपने मनपसंद कलर का इसको स्प्रे करके उस कलर का बना सकती हैं। ये बहुत ही अच्छी पंखुड़ियाँ नहीं है मेरे पास, अगर आपके पास वो अच्छी पंखुड़ियाँ हैं ना गुलाब की तो उससे तो बहुत ही सुंदर बन जाएगा। इसी तरह अगले टिप की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। इस टाइप से ज्वेलरी जब भी हम गर्मियों में पहनते हैं तो जब वहाँ पसीना रुकता है ना तो वहाँ हमारे खुजली, रैशेस और इचिंग होने लगती है। ये प्रॉब्लम ज़्यादातर लेडीज़ को फेस करना पड़ता ही है, वो भी गर्मियों में। इसके लिए आपको करना क्या है, जब भी ये आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहने ना तो उसके पहले इस पर जो है वैसलीन इस तरह से लगा लें।
जहाँ जहाँ भी आपकी स्किन से ये टच करेगा ना, वहाँ पर आपको इस तरह से वैसलीन को ऐसे कवर कर लेना है, वैसलीन से इसको ऐसे कवर कर लेना है। और कवर करने के बाद में इसको आप यूज़ करेंगी ना तो आपकी बिल्कुल भी इचिंग नहीं होगी और वहाँ खुजली रैशेस बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद और बहुत ही यूज़फुल हैक है और मैंने इस्तेमाल किया है। मुझे कभी भी गर्मी में आर्टिफिशियल ज्वेलरी से कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी ये टिप्स शेयर करूं। इसी तरह बढ़ते हैं फ्रेंड्स अगले टिप की ओर। ये है इस सिक्कों से लेकर, इस टाइप के जो सिक्के होते हैं ना, इनका यूज़ भी आप बहुत ही अच्छी तरह से कर सकती हैं। और इसको नए तरीके से, जैसे बेडशीट हम बिछाते हैं ना तो नॉर्मली तो हम वैसे ही बेडशीट बिछाते ही हमेशा, लेकिन थोड़ा सा अलग अलग लुक में अगर आप बेडशीट बिछाना चाहती हैं तो ये तरीका बहुत ही खूबसूरत है। इस तरह से आप सिक्के ले लें और सिक्के लेने के बाद में थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से सिक्के को अंदर करके इसके ऊपर हम रबर बैंड लगा देंगे कुछ इस तरह से। ये पतली वाली जो रबर बैंड होती है ना, उनको इस तरह से लगा देंगे। ऐसे क्या है ना, बेडशीट देखिए ऐसे खींची रहेंगी तो बेडशीट इधर उधर फैलेंगी नहीं और देखने में भी ये डिज़ाइन कुछ अलग सा लगने लगेगा और कितना प्यारा सा देखिए लग रहा है इन सिक्कों से। इस तरह से आप बैंगल लगा के भी इसका नया लुक दे सकती हैं, अपने बेडशीट में कुछ नए तरीके से बेडशीट को बिछा सकती हैं। इसी तरह फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले टिप की ओर। कभी भी हम पार्टी फंक्शन में जाते हैं तो ज़्यादातर पसीना जब छूटता है ना तो बिंदी हमारी छूट जाती है, सबसे मेन प्रॉब्लम तो यही आती है। तो इसके लिए मैं करती क्या हूँ, इस टाइप से बैंगल के अंदर जो है एक से दो बिंदी मैं लगा लेती हूँ और लगाने के बाद भी जब भी अगर मेरी बिंदी छूट जाती है ना तो उसी बैंगल को निकाल के उसमें से निकाल के इस तरह से इसको दोबारा से यूज़ कर लेती हूँ।
अगर आपको भी इस टाइप से प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है तो आप भी इस टाइप से ट्रिक अपना सकती हैं और आसानी से बिंदी को एक एक्स्ट्रा बिंदी अपने बैंगल में लगा सकती हैं। I hope आज की टिप आपको पसंद आए होंगे फ्रेंड्स। अगर पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मेरे इस चैनल पर नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।